को अब को हलो फेंड्स वेलकम टू माई चैनल अन्य मिलियन टूबियान मनी इस चैनल पर मैं कोशिस करता हूं कि कमपनी का अनलाइसीज करूं फिनास अनलाइसीज करूं तो उसी के करब में आज है स्वाट अनलाइसीज साव इलाइस इंडिस्टी का सवाट अनलाइसीज स्टेंग्ज विकिनेस अपर्चुनिटी इंट्स अभी यह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा अच्छा अच्छा लगेगा तो यह सुरू करते हैं कि स्टोक मार्केट से लेटेड है कंपनी में है है फिरांस अनलिस्ट नेलिश्ट है इकर्ण पोजीशन है तो तूस्त अर्ट इंडिस्टी का यह ब्रण पोजिशन सरिट करता और समय तो इंपरटेंट प्वाइट चाहें इस टॉनउटर रहित क्या है सिंग्निफािकेंट मार्केट से इंपर शेयरी सेचर्ण करता है अ Corn Caitlin दर्न का इसका स्रेंग्थ बिखनेश पि אני ऐसंदिस्टरी सऔर अलाइसिज में स्टेंग्र बिखनेश जो है यह यह इंडरनल फेक्टरा रही है कि यह इंडरनल फेक्टरा हिया है कि और प्रच्डाडी जो है है एक एक ट्रोपिटेंडी जह यह एक्टर्ण फैक्टर है यह हमारा कि कि अध्योन लॉप्टर से ऑपरचट्वूंटीट स्यल्टर एक्टर्ण इंप सब्सक्राइब यह आध्या थुवर्ण मेंशमेंट फर्म्डफ है जो की एक इस ब्रांड को इसका बेंचमार्क इसका बीजनेस पर्फॉमेंस दूसरे कंपूटर से कंपेर करता है इस इंडिस्ट्री लिम्टेड एक लिडिंग ब्रांड है एनर्जी पावर सेक्टर में अब इसके बारे में थुर्दा ब्रीफ कर ले क्या है यह देले प्रेंट कंपनी के इस इंडिस्ट्री करें करें सबसे बड़ी और बहुत रहने हमाद मेंचलने वाली कंपरी हें सब्सक्राइब एवरी कंट्रीव क्वर्प्राइट इंडिविजुल नीड आरजी तरगिट मार्केट कि है कमपनीड नीड नर्जी फोर प्रोडक्शन पिपुल नीड पेट्रोल डीजल एंड गयिस फोर डिमस्टिक पर्पोस तर्गेट मार्केट किया है पुरा कंपनीज को जोद परते एनर्जी की प्रोडक्शन के लिए लोग और प्रिट्रोल की जोद परती है डीजा गैस दमेश्टिक विजिस के लिए पॉस्टिंग क्या हाई चेंड क्वालेटी प्रोड़क्ट से इसके वा है अब अब ओर कि यह देखते हैं कमपनी का क्या हिए इस पर फ़िश्ट जान ले कमपनी के बारे में तो फोकस करती है कि यह फोकस करती है ब्रांट बिल्डिंग में जो की इस टिंग यह अधिक है है और जो है इसका मार्केट पोजिशन को इंप्रूब करता है ध्यान रखिए इस्ट्रेंग्थ कि एंड अपोचिनेटी यह यह जो है ब्रांट बिल्डिंग करता है ब्रांट बिल्डिंग जबकि विक्नेश जबकि विक्नेश और थेट्स जो है यह मार्केट पोजिशन को इंप्रूब करता है इस कंपनी को धिरू भाई अम्बानी ने नाम सुने होगा धिरू भाई अमगानी ने स्टार्ट किया था है जो काफी बड़ा बिजनेश टाइकुन है जो शी जीव सुरू किया था सिफर्थ शुरू किया था आज बिलिएनर बन चुका है ये कमपणी अब तो धिलुबहारी रहे नहीं के बैटे बुके संबानी अनिलंबानी वेलिक समाल रहे हैं और रिलाइस इंडिश्टी ने तेली कम्यूनिकेशन में भी अपना बेंचर शुरू किया है रिलाइस्टीयो के नाम से जैसे आप जानती हम लोग मुभाईल यूज करी रहे हैं रिलाइस्टीयो के नाम से जो की 4G पर है 4G अचली इंफर स्टेकचर पर आहाै। और पूर देश में पूरे इंड़ेश में चले रहे हैं करेat रिलाइस के नेटबर्क ही है और काफी इसकी लेंस के एडवांटज है दाटा करेदीर हैं अब ओब्रव्वीव कियाा रिलाइसिटी में last industry is one of the few companies that have the most diversity what business such as petrochemicals petrochemicals में है chemicals में है energy में है retail में है अग्यास नेचरल गैस नेचरल गैस मीडिया तेलकम तेलकम में एक्सबश्पचीस कंट्री में मोर देन 125 कंट्री में ओपरेट है और तेलकम कंपरी एलाइंस इंडिस्ट्री जो है एलाइंस यो वह 4G infrastructure काफी अच्छा excellent infrastructure 4G का पूरे कंट्री में पूरे भारत में और यह एक एज दिया गिया है इसके सभी computer पर चाहे बेसनल हो चाहे भारती एटेल हो या एडिया हो जो भी हो यह सब इस computer पर अभी भारी पड़ाया है यह एलाइंस जी ओ फोर जी कि लाइंस जो यह काफी प्रोफेड़ लिश्टेड कंपरी है और यह इंडिया के टॉप 100 लाजेस्ट कंपरी में कि यह टॉप लाजेस्ट कंपरी इन दे वर्ल्ड नोट इंडिया के टॉटी टॉटी के फोर्चून कि फाइव हंडेड में हंडेड एमंग बिट्वीन एमंग दा हंडेड लाजेस्ट कंपरी में लिश्टेड है और रिलायंस इंडिश्टी जो है अब हाल में रिकोर्ट कर नुसार पता है कि यह गीन एनर्जी में भी इनर्जी बिजनस में भी गीन एनर्जी बिजनेस में भी इंटर करने जा रही है जहां पर यह 75 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगी 2025 तक यह इंडिया में एट एट लाज़ेस्ट लाज़ेस्ट इंप्लायर ही है इंडिया में इंडिया में इसे दो लाग से ज्यादा इंप्लायर इसके अंदर है लाज़ इंडिश्टी इंडिया का पहला कंपनी है जो की आठ लाग करोड आठ लाग करोड जो की ऐस मार्केट के यूईस डॉलर 122.85 बिलियन मार्केट कर्पिरलाइशन है जो कि 300 मिलियन कस्टमर को मार किया है यह अगर भी हुआ हमारे डिलाइशन दिश्टिक है आगे बढ़ते है स्वर्ट अनलैसिस पर आते है स्टेंग्ट क्या इंटर्नल फैक्टर सौट अनलैसिस्ट क्या है यह एक्जामीन करता है कंपनी का ब्यूटि और विल्नेस को इंटर्मस में एक्स्टरनल और इंटर्नल एक्स्टरनल फैक्टर में कुछ इंपोर्टर फैक्टर है जो ब्रांड इस्टेंग्ट कम्योंती करते है जैसे फिनासिल पोजिशन एक्सपेंस वर्कफॉस प्रड़क्टिवनेस और इंटेंगेबल असेट्स लाइक ब्रांड भेलू तो पहले जानते इसका स्टेंग्ट किया है पहले इसके पाथ डेट कम है कर्जा बहुत कम है लोडेट कर्णा प्रेड में यह काफी अच्छा एक्सपेंस के पूरे दुनिया में चल रहा था इलाइंस इंडिज ने काफी फंड किया विट वीच फंडिंग टॉप कंपनी जैसे गूगल फेस्बूक इंटल इस सबसे उन्होंने इंवेस्ट किया इंवेस्ट इन आ रहे एल रिलांस इंडिस्टी लिमेटेड में यह करीब कोणा फेर्ट में 1.8 लाक करोर इंवेस्टमेंट किया इसमें जो कि इस कंपनी के लिए बर्दान साबित हुआ इसने नोंने अपने डेप्ट को प्योप कर दिया काफी मदददा सर्वेस्ट हुआ इंवेस्टमेंट जो इसने गूगल फेस्बूक इंटल वगराल है इंवेस्ट किया इसे परदान साबित हुआ अब दूसरा स्टिंग्ट किया है स्टोंग प्रोमोटर कि दुनिया जानती है यह तेसला जिसका सुपरमैन प्रोमोटर एलन मस्क वह अपने के जीटिंग्स के लिए बहुत प्रोमोटर कहा जाता हुने उसी तरह से रिलाइंस इंडिस्ट्री में मुक्य संबानी को उसी तरह से इस्टोंग प्रोमोटर कहा जाता है कि इस्टोंग प्रोमोटर जो अपने बोल्ड कि इसकी मूब और कंट्री के लिए प्यार करने वाला ये बगनेश्म नहीं है कि औहिसे स्टेंच में जाता है प्रमोटर होना चाहिए उसका विंपर्पावर होना चाहिए डिसक ले सकता हो वैसे प्रोमोटर क्या अप सकता है बिजनेश्ट चलाने के लिए अब 3 कि इस तरन ब्रांट ब् 500 ग्लोगल में सामीर हुआ है कि यह फंडामेंटली इसे फंडामेंटली स्ट्रॉंग कंपनी है कि यह मैटर नहीं करता है कि कि सेक्टर में यह जियो ने जो कि हमारी मॉवाइल कंपनी है उन्हों ने पांट साल में कि 40.57 करोर के यह जोड़ा है अगर मार्केट पोजेशन थिसका में 怖़ कर रहे हैं काफी इसकी इसकी लिट कर रहे है एक बाप जैयल जैयंंट इन्डिया में स्डुंग पैसिच्टाइल में इस्टॉंग पजूसिशन इंटेश्टाइल और टेनर्जी इसे बता चुका हुआ पेल एनर्जी डिटेल ये टिलकॉम इंडस्टिर्वें जियों के साथ हो चुका है एप यह लैंज जियोंने जियोंने सुप्ड किया है फिस दा मारकेट अब सिग्निफिकेटि किर इसके पास रिलाइंस इंदिश्ट्री सिंग्रेंट मार्केट मार्केट से रहे हैं सभी बिजनस सेग्मेट में जो भी बिजनस कर रही है और तेलकम सेक्टर में जीयो किंग है जीयो किंग रिलाइंस इंदिश्ट्री अपना वर्ल्ड का लाजस्ट रिफाइंडरी है रिफाइंडरी इन जामनगर जामनगर गुजरात में है यह वर्ल्ड का सबसे लाजस्ट रिफाइंडरी है एक करीब सब्सक्राइंडरी के साथ लाजस्ट है लेटेश्ट टेकनलोजी और यह रिफाइनरी जामनगर में यह उफ्रेशनली इफिस्यंट है काफी बेनिफिट दिया है और हर इल्ड दिया है इस कंपनी को अब एक से डिटेल इंजटी में पुर्यत कंट्री में और इंफ्यासी जद्ध द्यादा दे रही है बैकवाड इंट्रिकेशन में में आप एलुच्थ इंप्रूब्मेंट कर रही है बहुत खेतों से किसानों से प्रोकुर्ट कर रही है इसके पोडुक्त है उनको ले रही है कश्टमर को डारेक्ट सेल कर रही है रिलांज का इंडिया का लाजस्ट रिटेलर हो गया है इंटेलर कंपनी बन चुकी है यह क्योंकि यह फार्मर्स लेते हैं और सीधा कर्षमर को बेशते हैं और रिलांज जीवा तो नंबर वन हो चुका एंडिया में नंबर वन यह एक तुफान की तरह था इस्ट्रों था यह इसका सुपर लेटिव इंफ्रा इस्ट्रक्चर फोर फोर जी के लिए नेटवर्क चालू सुरू कर दिये नेटवर्क बनाने के लिए कि यह पुरू इंभिया में दैस में कम्पिटीम इणूर्ड किया है और यह ट्रियुकं को मदद किया है और यह पॉप्लूर बॉक्ट बन गिया है यह था आज बन गिया है कि अब इस disciski हैं सब्सक्तट का काफि अच्छा है यह इसके मुकाबला कोई नहीं दूसरे कंपनी खड़ा है यह बिगेश्ट प्लेयर है इंडिया में इस ट्रॉंग नाम के साथ एक्सेलेंट फिनांसर पोजिशन भी है एक्सेलेंट करते है फिनांसियल करा को पोजिशन जो और तो काफी और फीट है पूबल्द के fest और यह इंगे कंपनी है मौ कंपनी है जो इस ट्रहों ब्लाजिंग कंप में फीचर होती है और मार्केटिंग त्वी दोफिस्स के दोरह प्रिंट ओनलाइन एड्स की द्वारा होती है रिलाइंस ने अपने काफी जीते हैं काफी जीते हैं और यह इसका फोकस है होलिस्टिक ग्रोथ का है होलिस्टिक ग्रोथ यह यह कोर्पेट कोर्पेट सोशल डेस्पोंसिलिटी में भी कारेड़ एक्टिव ही है रेस्पोंसी फिलिटी यह जैसे पार्ग बना देती है रोड बना देती है कुछ जो पब्लिक के लिए उटलाइज हो तो यह सेसर में भी बढ़का है वी बर्द रही आगर में तूर् है मद्व की इसको पूजिसजन है कि इसको और हो बैंने से पॉइंट किया जाता है कुछ कुने जू होते हैं जांग कंप्वनी लाइक करते हैं तो इसके मँख़ा मिलता है कि अपणे से आगे बढ़ सके हैं कि क्या है प्रोडेक्शन हो रही हम तो ड से से दो मेजर प्लांट से जैसे केज़ी 26 और तापती के फिल्ट ये कुछ नेश्यच्रेल और बोपरेस्ट चलेंज जा गए थे इसके वज़ा से ये दोनों प्लांट में प्रोड क्लाइन हो गया कम हो गया था कि इसके बज़ा से यह सप्लाई और फ्रैसल मार्टिर में एफ्यक्ट पड़ा है विशेंट डाविस्टिंग डावेस्ट किया है कंपनी सब प्रोड़क्शन शेरिंग कॉंट्रेक्ट चतरुए में मैं यह ग्लोबल एक्सपंशन में प्लान दियें का इस अफेक्ट ग्लोबल एक्सपेंशन प्राण पड़ेगा यह कुछ अपने कर रही है अपने पूरा रहेगा नहीं रहें रिष्ट कर रहे हैं तो निचरल इसद पड़ेगा कंपनी के एक्सपेंशन प्राण पर अब क्या तिसरा लीगल प्रॉशिदिंग्स लिटिवेशन इस वी विवाद में फसे रहे हैं यह बहुत से लीगल प्रॉशिदिंग्स में जैसे बहुत से काफी इमांट इपनाल्टिक रूप में गवर्मन देना पड़ा है जो कि कंपनी इसके वाइल कंपनी चलाती है तो वहां पर बहुत ज्यादा हो सकती है वहां टांग डानानी के लिए खड़े रहते हैं अपना नेत्यगरी चमकाते हैं जमीन को लेकर बेखड़ा करते हैं कभी इंवर्मेंटल इसू को खड़ा करते हैं तो उस सब को लेकर लिगल बैटल करना क्योंकि यह सब तो बनाए हुए होते हैं इसमें किदम होता नहीं है उसकी तरह से अब चौथा विकनिस क्या है पॉलिटिकली भर्ण डेवल अब क्या होता है कभी पॉलिटिकल मोटिबेटेड होता है जैसे भी फार्मर का अंदुलन चला किसानों का अंदुलन को लेकर है तो उससे क्या हुआ काफी इसको असर पढ़ा है कि इसके अंदुलन काड़ियों ने रिलांस इंडिश्ट्री के टावर को और इसके प्रड़ाट को भी ट्रागेट किया इससे इसको फार्स नुक्सान पहुंचा कि लॉस भाए को फार्मर को एक्ट्वीश्ट लम जो से दो जने से नं ब्लेश जो स्प्रवा कि अब क्या है बाद में भाट में यह लेको मार्केट फ्रेश्ट्र है यह ज्यादा तर एंडिश्टरी के मार्केट जो हैं wux इंडिया मार्केट में आए और इसको चैंज करना होगा एश्यादर एश्यादर डॉओ के लिए एक्सेंट कर सके ग्रॉब के लिए ग्रॉब में और एक्समान कर सके इसका इसे नू श。 कुछिस करना चाहिए और साथ में रिलाइस इंडिस्ट्री ओंजी सी के साथ इसूं चल रहा है कि आ गोदावरी बेसीन एक्सपोरेशन लेकर क्रिशना गोदावरी बेसीन को लेके कुछ जाल रहा वंजिसी के साथ तो इसले नेच्छन का जबाना मार्कर रहने के लिए कंपिटिशन तो फेस करना ही पड़ता है कि कंपिटिृट करें व्हें कि- एर ग्रोफ करते हैं कि यह जैसे हैं तो दोस्तों यह रहा है विटनेस आगे बढ़ते हैं अपोचिनोटी भी सब्सक्राइब अपध्राइब घ्राइब को अपक्रण के लिए इंक्रीज करने के लिए बढ़ाने के लिए और बूर्ड को आगे कंपनियों को यह ब्रांड का यह कहा पर निर्फर करता है यह ग्रफिक पर दुनिया में और प्रड़क्ट प्रॉलिटी और ज्यादा बेहतर कर सके बेटर कॉम्मेनिकेशन कर सके पॉब्लिशिटी कर सके यह सब छीजे अपर्चिनिटी में आती है बेटर इसलिए इस पर एक्सटेनल फाक्ट का जाता है जैसे निव प्लांट्स निव प्लांट्स कुछ नए प्लांट डिसेंट्ली खोले अराईल ने जैसे पेट रेसिन प्लांट एन प्यूर्फाइड तेरे फैल्टिक एसिड प्लांट जो की देहज गुजरात में खोले गया है इसके अप्रेशन के फस्लिटी को बढ़ा जा रहा ताकि प्रोडक्शन के बढ़ा जा सके ताकि रिलाइंस के पोजिशन को मार्केट में और मजबूत किया जा सके अब दूसरा अप्रियोटी क्या है अब इन्वेस्टिंग इन्टर्नेशन कि 2015 में रिलाइंस इंडेश्टी ने मेमार ऑफ्सोर ब्लोक के लिए 96% इंटेस्ट बिट प्राप्त किया था मेमार में बर्मा पुराना बर्मा मेनमार कि अप्सोर ब्लोक कि 96% इंटेस्ट तो इसको इस तरह के चीजों को आई रिदान से इंडेशन को गलोवली अब यह तीसरे तीसरा ओप्रियोंटिंग क्या सीवियां कोल कि सीवियम क्या होता कोल बेड्य मिथेन यह नेचुरल गैस जो की कोल बेड्य से पाया जाता है को नहीं को बेड्य मिथेन इस तक इसको दो ब्रोक मिले है इसको अर्यायल को त्याकि इसका उट्लाइज क्या सब्सक्राइब को अनकर्णमेशन नेश्वल गैसी रिस्वार्स को इसे काभी फाइदा होगा उसे अब चौता क्या नीव आपर सिर्लाइंस जीओ अपर्णमेशन का लाज़स्ट नेटवर्क है इस जरूत है नहीं ने ओफर की टेंशन ताकि पॉलिसी को रिटेंश कर सके किस्टमर को रिटेंश कर सके जो की जीओ से ड्रोप ना हो दूसरे आपर में दूसरे टेलिकॉम जान क इसके पास इसके पास ना जज़ सके इसलिए यह को मुझे संभाने को यह करना होगा कि यह ने ने ओफर करें जो कि आपी लाबदाय को के लिए आपने कर सके एक रिटेंशन पॉलिसी बनानी चाहिए रिटेंशन पॉलिसी कंपनी को बनानी चाहिए ताकि यह अपने कस्टम कुमर को अपने हिया रख सके अब फिर अगल की यह प्रिट्टी ऑफ है रिलाइंस के लिए यह का कर सकती है जो इसको ख़ई सकती है जस्ट डायल को एक्वाइड किया इसको जियो माट के साथ इंट्रिगेट कर दिया ताकि इसका प्रजेंस डिटेल सेक्टर में बढ़ सके इसका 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 इंट्रेट किया गिया इसको ताकि अपना कश्टमर वेस्ट बढ़ा सके डिटेल सेक्टर में उसकी सब पार्टनेशिप पर देखना चाहिए यह अपना पार्टनेशनल एक्सपोजर इसका हो सके है इसलिए ज्यादा ज्यादा पार्टनेशिप बढ़ाने चाहिए इंडिया बेसिस पर ने प्रेग्लोबल पर अब आगे बढ़ते हैं इंडिस्ट्री अब यह यह करना है बैटरी जोकी बहुत असानी से इसके लिए और अलड़ी प्रेटिकल केमिकल सेक्रेटरी में है है कि इसंदिश्टी पेट्क्र्ट्री प्रडूस करना चाहिए उससे कंके प्रडूस एक हो सके कि यह क्यों कि पर पास अब क्या करते हो करना होगा कि ए डिज्टिव करना होगा कि रिलाइंस को बहुत से इसू है फिक्स करना होगा उससे ताकि इंप्रूइमेंट हो सके और कॉमन बक्स को अभाइड कर सके जो कि पूरे इंदिया से उसे मिल रहे हैं कि इसेशन बाइब बढ़ते जा रहे हैं जो का अब आप यूज इंडिस्ट्री के लिए वारे पूरीट है काफी उसे में अपने पूचन बर्णाना चाहिए है में लॉपाइब कर आधा चाहिए इसे यह इसे व वाइल कंपनी के लिए भी टाइप होना चाहिए और इस इंडेस्टी के बिजो बिजनेस को बुश्ट कर सकता है अब टाइप कि बिद ग्लोबल वाइल कंपनी करना चाहिए अपना इनर्जी को बुश्टप करने के लिए अब चौथा है यह भी अक्षेट्स के लिए जो एक नेक्टिवली इंपेक्ट करता बिजनेस पर कुछ फैक्टर्स जैसे अंचैनल है कोश्ट श्चाहिटर के वाण जाना होलियंट प्लिची में चैनल करना जैसे कंपि liaison कोश्ट्व्ट्र करीैड ऑननहों कि गवर्मेंट प्ट्रेश के प्रश्टेंज सेक्राइब कि पो बसे ख्रीज्च करना श्राइग देट्स कं प्रडूंत करना अल्टरनेट कि अल्टरनेट को बनाना या सर्विसेश देना यह सब त्रीट में आते हैं तो इन सबसे बचने का उपाय करना चाहिए रिजांस इंदिश्ट्री को तो पहला देखते हैं जैसे लाइनस जीओ फ्री ऑफर चंडर्ड रिलांस जीओ का एक साल तक यह आपर दो भी चल रहा था दो बन हो गया है इसे मौका मिला कॉस्टमर्स को फिरी डाटा कॉलिंग ऑफर इंडिक्री पैकर के साथ मिला और एक्सेंडेट ऑफर किया निव टैम्स बहुत ब्लू टैम्स इसको ऑफर को एक्सेंड किया गिया बहुत बार लेकिन यह आपर अब खतम ह खति गाए है कि कॉस्टमर्स का बं सके है इसका बंसके और इसके आदत लग जाए जीयो की कॉस्टमर की जैसे अंग्रिजेटल कि मार्केट में बनाने अपना बनाने के लिए चाय फिरीम फिला उसी तरह से जीओने भी तो इससे अब एंड हो चुका है इसका पॉलिशी फिरी पॉलिशी तब पता चलेगा इलाइंस जीरों के पास कस्टमर कुजिएंट करने का क्या है यह यह इलाइंस के अधियर यह बफादार रहते ही रहते है तो अब देखते हैं थेट्स क्या रेगुलेशन जात अगर गुवर्मेंट कुछ चेंज कर दे गुवर्मेंट पॉलिशी तो यह इसके लिए बिकत हो जाएगी ध्रिट हो जाएगी जिए बहुत तारी रेगुलेशन इस्टिक्ट किया गया है जिसके वज़ेश से इसके ग बश вы worked EA चे टेलकूम SECTOR में उसी तरह राने ग्रूप बेटfal का मस्की kijken मैं जिसे यह तेल है तेल तेलकॉं में ग्राइब क आप को में दिया उसी तरह से बागाए ने नए अरणी गरूप ने हैं ट्रीकेमिकर समन्य क्यों ति लानी lle को लॉइंट हो नुक्सान पहुचा सकता है उसी तरह से टाट ए wee टाटम ने भी काफिता है करनास क्या है तो उसने कभी पहले नहीं किया था यह बूली तरह से रहइंस तरह को की लुटत पहुचा एक क्पान के oxygen । अब क्लाइमेट चेंज है क्लाइमेट चेंज भी बहुत बड़ा फेक्टर है बिगेस्ट दिजास्टर हो सकता है मैंकरन जो कि फेस करता है रिलाइस इंडिस्ट्री अफेक्ट हो सकता मेंली वाल प्रेटोकेमिकल बीजनेस जहां 50% ज्यादा टोटल डेवन्यू अर्ण करती ह वाल एंड प्रेटोकेमिकल बीजनेस से रिलाइस इंडिस्ट्री जेनरेट करती है क्लाइमेट अब असर पड़ेगा तो यह इसके सेक्टर पर भी असर पड़ेगा क्योंकि इसे नुक्सान दायक हो सकता है उसी तरह से इंटेंस कंपूडिशन इन ओल सेक्टर कंपूडिश बन सकता है तो बहुत कंपूडिशन कर रहे हैं कर रहे हैं रायल इस इंडिस्ट्री क्योंकि बहुत सब्सक्राइब कंपनी सब्सक्राइब कर दोरा यह सब बहुत बढ़े इसे बचने के लिए इसे और भी अपने मेहनत करने पड़ेगी अपने प्रोड़क्ट को अपने मार्केट को बढ़ाना पड़ेगा और ग्लोबल परज़न्स बनानी पड़ेगी सब्सक्राइब करना पड़ रहा है इसके मार्केट को लिमिट कर दिया गया है उससे सब्सक्राइब कर रही है अपनी जड़े मजबूत कर रही है यह सब्सक्राइब कर रही है जो यो का बज़ा से अपने कर्ष्टमर को खुछ चुकी थी उसे पाने भी खोशिस कर रही है कि गवर्मेंट रेगुलेशन और स्टिक डिड गाडलाइंस जो के ऑपरेशन को डिश्टरफ कर सकती है हाई के इंडिस्ट्री के मार्केट सेवर को कम कर सकती है इसके प्रासिस को कम कर सकती है अब लाइस इंडिस्टी लिमिटेट कंप्रेट क्यों साथ मार्केट में जो कंप्रेट कर रहे हैं सेम से कस्टमर के कुछ चार कंप्रेटर है जो कि प्रेटोलियम सेक्टर में जबहात प्रेटुलियम इंदुस्तान प्रेटुलियम ओंजिसी आयोसियल यह सब प्रेट पैदा कर रहे हैं तो यह सब है प्रेटो केमिकल्स में लेकिन और इटेल में भी इसे बता है फूचा ग्रूप डीमार्ट यह सब प्रेट कर रहे हैं तो इन सबसे इसे पाड़ लाना होगा नहीं तरीके नहीं मार्केट नहीं प्रोड़क्ट और दूसरे सेक्टर में देखना सब्सक्राइब करें लाइक करें इस वीडियो को सेर करें बेल बटन प्रेस करें दवाएं ताकि हमारा वीडियो को सब्सक्राइब करें बहुत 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 धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में फिर ओके